So guys welcome to Daily Football Madness. और रियल मैड्रिड ने डिफेंडिंग चैंपियन सिटी को चैंपियंस लीग से बाहर निकाल के फेंक दिया भाई। Kings of Europe, the best team in the history of Champions League for a reason. तो इसके ऊपर तो हम बात करते ही हैं। इसके अलावा बायर्न ने आर्सेनल को हरा दिया, वो भी बाहर हो गए। बारसा का नेक्स्ट मैनेजर कौन होगा और ये Frenkie Dejong और उसकी क्या Dani Olmo की क्या कहानी चल रही है, सारी चीजों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। और बारसा को कितने का नुकसान हुआ है चैंपियंस लीग के मैच हारने पे, उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। यार सबसे पहले रियल मैड्रिड वर्सेस सिटी। यार भाई एक तो सबसे पहली बात है कि मैं रॉड्री के जो रॉड्री ने जो कहा उससे मैं एग्री नहीं करता, मैं बिल्कुल भी उस चीज से एग्री नहीं करता जो रॉड्री ने कहा है। कि I understand कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि हम football, we were on the ball, we were trying to create and they were sitting deep. तो अब ये कह सकते हैं कि हम हम पोजेशन बेस्ड फुटबॉल खेल रहे थे और दूसरी टीम जो है वो लो ब्लॉक के अंदर खेल रही थी, काउंटर अटैकिंग फुटबॉल खेल रही थी। तो ये एक्सप्लेनेशन तो ठीक है, बट ये कहना कि we were we are the only team who was there to play football, this is absolutely bullshit. आपको पता है मैं रॉड्री का कितना बड़ा फैन हूं, मैं मतलब I think I am the only one जो कि पिछले दो तीन साल से उनको बैलन डॉर के लिए कॉल्स दे रहा है कि भाई उसको भी बैलन डॉर टॉप थ्री में होना चाहिए, जीतना भी चाहिए। बट आपको पता है, सब सिटी फैंस को पता है। बट भाई this is how it is, this is how you win. आप नॉकआउट मैच कैसे भी जीतना होता आपने ब्यूटीफुल फुटबॉल के लिए। लेकिन चैंपियंस लीग में विनर जो होते हैं वो हमेशा प्यारी फुटबॉल खेलने वाले नहीं होते, होते भी हैं। बारसा ने भी जीती है, बायर्न ने भी जीती है, रियल मैड्रिड ने भी बहुत प्यारी फुटबॉल खेल के जीती है जब उन्होंने थ्री पीट स्पेशली ट्वेंटी सेवनटीन एटीन जो सीजन था, सिटी ने भी जीती है। बट हर दफा प्यारी फुटबॉल खेलने वाले नहीं जीते। जो क्लिनिकल होते हैं, जो कि डिफेंसिवली ऑर्गेनाइज होते हैं, डिफेंसिव पार्ट भी गेम का है कि ऑफ the ball आप क्या आप क्या कर रहे हैं एज ए यूनिट, क्या क्या कर रहे हैं, राइट, क्या आप स्पेसेस कवर कर रहे हैं। और रियल मैड्रिड की खासियत ये है कि भाई मतलब जो मुझे चीज एब्सोल्युटली मतलब शॉक कर देती है कि दे आर सिटिंग, मतलब they are working together as a team, चाहे इंजरी हो, मिलिटाओ बाहर है, कीपर बाहर है, चोमेनी बाहर है, but still they are very compact. और the best thing about Real Madrid is कि भाई जब उनको बॉल मिलती है तो वो तीन चार पासेस के अंदर they are so direct and they have so much quality कि वो तीन चार पासेस के अंदर ऑपोजिशन बॉक्स के अंदर पहुंच जाते हैं। This is the ability that मतलब every team would love to have, क्योंकि कभी ना कभी देखिए आप बारसा की मैंने आपको एग्जांपल जब दी थी कि बारसा क्यों सिट बैक नहीं या फिर हराम बॉल नहीं खेल पाई और दो गोल की लीड डिफेंड नहीं कर पाई, डिफेंड ही करनी थी ना, उसका इशू सबसे बड़ा यह था टेन मैन ऑब्वियसली। मैंने आपको याद है रियल मैड्रिड की एग्जांपल दी, एथलेटिको की भी एग्जांपल दी थी।
आप अगर लो ब्लॉक के अंदर बैठ रहे हैं और आपने डिसाइड कर दिया कि भाई हमने प्रेशर सोक करना है, आपके पास आउटलेट होनी चाहिए। जब टीम को, अब आप देखें कि बहुत से ज्यादा, इतने ज्यादा इंस्टेंसेस थे जहां पे रॉड्रिगो फिनिश 11 के 11 प्लेयर सिर्फ अपने हाफ में नहीं डिफेंड कर रहे थे, अपने बॉक्स में भी डिफेंड कर रहे थे, बट वो जैसे ही बॉल मिलती है तो वो अपने पेनल्टी बॉक्स से they can sprint very easily in the wider areas, very direct towards the penalty box of City also, and they have the ability and quality and they have the pace in behind. Barca के पास ये नहीं था जब लमीन यमाल चले गए, तो एक प्लेयर से भी नहीं होता। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि बारसा को वाइड प्लेयर्स चाहिए, बारसा को डायरेक्ट प्लेयर्स चाहिए, हमारे पास नहीं है। दुनिया की फुटबॉल में हर किसी के पास है, बिकॉज चैंपियंस लीग के अंदर कभी-कभी आपको सिट डीप करना पड़ता है और उसके लिए प्रेशर रिलीज करने के लिए आउटलेट होना चाहिए, जो कि रियल मैड्रिड के पास बेहतरीन तरीके का है, ठीक है। एंड दैट्स यार, you have to admire Rudiger, you have to admire Nacho, भाई क्या बंदा है यार वो, हर जगह कारवाल परफॉर्मेंस, मतलब जहां पे नॉकआउट गेम होता है ये they, they step up because of the mentality, because of the thought process के भाई we will win it somehow, we will win it, no problem at all. या City has only themselves to blame, to be very honest. उनके पास चांसेस थे, उन्होंने चांसेस नहीं लिए। अर्लिंग हालैंड फिर बड़े मैच में जो है वो भाग गए। अब मैं क्या बोलूं, एक उनका पोस्ट के ऊपर भी लगा, बट 37 मिनट तक भाई उनका कोई पास कंप्लीशन नहीं था यार। तो सर्विस प्रोवाइड करनी पड़ती है। I think Kevin De Bruyne would also be disappointed. अच्छा गेम चल रहा था, देखिए ओवरऑल सिटी अच्छा बॉल मूव कर रही थी, बट वो फिनिश नहीं कर पाए। सिटी बुरा गेम नहीं खेल रही थी, सिटी अच्छा गेम खेल रही थी। सिटी ने जिस तरह पहली लेग के अंदर clear cut chances Real Madrid create कर रही थी, वैसे नहीं कर पा रही थी रियल मैड्रिड। तो सिटी के हाथ में था ये game, but this is this is what football is कि भाई कभी कभार आप बॉल रख के सब कुछ करके नहीं, नहीं आप जीत पाते। और जो एंड के ऊपर देखिए फाइन मार्जिन हैं, जो एंड के ऊपर थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल कर लेगा, अपनी नर्व्स को कंट्रोल कर लेगा, स्पेशली पेनल्टी, पेनल्टीज के अंदर, वो जीत जाएगा। And this is what Real Madrid Real Madrid does best. वो अपनी नर्व्स को कंट्रोल कर लेते हैं और उन्होंने कर लिया और जीत लिया भाई। भाई रियल मैड्रिड, भाई आप चाहे बारसा फैन है, जो मर्जी है दुनिया के फैन, किसी भी क्लब के फैन है, you have to respect Real Madrid. They are kings of Europe, they are kings of Champions League, they are the best club in the history of this sport without any doubt. और ये मैं इस, आज नहीं कह रहा, ये मैं तकरीबन दो साल से कह रहा हूं। They have that culture, they have that mentality. ये टीम क्या ऑन पेपर अच्छी है सिटी से? ये टीम बहुत सी टीम से अच्छी नहीं है भाई। नाचो खेल रहे हैं, Carvajal is 32 33, I don't know, मतलब 30 प्लस हो चुके हुए हैं वो। Rudiger is a monster in in big games, right. Ferland Mendy जिससे भाई उन्होंने करवाना होता, काम करवाना होता, वो करवा लेते हैं।
तो भाई बारसा को डीएम की जरूरत है। अगर आप रियल मैड्रिड का टेम्पलेट देखें, बारसा को वाइड प्लेयर्स की जरूरत है, इसके बगैर कुछ नहीं आप कर सकते। डीएम, प्रॉपर डीएम के बगैर आप डिफेंड नहीं कर सकते, और प्रॉपर विंगर्स के बगैर, डायरेक्ट प्लेयर्स के बगैर, पेसी प्लेयर्स के बगैर आप ब्रीदिंग स्पेस नहीं आपको मिल सकती। तो भाई brilliant, congratulations to Real Madrid fans. और मतलब इससे ज्यादा मैं आप और क्या बोलूं यार, अ, भाई रियल मैड्रिड अब नहीं रुकती। I would be shocked कि अगर Real Madrid Champions League, only team जो कि रियल मैड्रिड को बाहर कर सकती थी वो मैनचेस्टर सिटी थी। अब कोई इंजरी और बहुत बड़ा मसला, वैसे इंजरी और मतलब दुनिया जल जाए, लेकिन रियल मैड्रिड मुझे नहीं लगता अब रुकती है। रियल मैड्रिड अब चैंपियंस लीग जीत रही है भाई, बायर्न को ये हरा रहे हैं, और, अ, फाइनल के अंदर डॉर्टमुंड आ गई तो 100% और पीएसजी आ गई फिर भी खा जाएंगे ये पीएसजी को भी। तो मेरे हिसाब से तो रियल मैड्रिड जीत रही है चैंपियंस लीग सेमीफाइनल, यहीं पे पकड़ना था, आपने नहीं पकड़ा, अब गई। सिटी के पास भी बहुत बेहतर चांस था ये यहाँ पे, अ, जो है वो दोबारा ट्रेबल जीतने का या फिर दोबारा चैंपियंस लीग जीतने का, जो कि उन्होंने kind of I would say कि they have only themselves to blame. Arsenal बाहर होगी यार, बायर्न ने, मैंने आपको कहा था एक प्रेडिक्शन मेरी ठीक हुई है, बाकी सारी खराब हो गई। बट this is football यार, प्रेडिक्शन is on fun और ऑन पेपर आप करते हैं। तो बायर्न ने आर्सेनल को बाहर कर दिया और होम के ऊपर यार it was always difficult. एक चीज जो पॉजिटिव जा रही थी कि बायर्न चैंपियंस लीग में स्टेप अप करती है और टुखल कप कंपटीशंस में अच्छे मैनेजर है, ये तो है उनका क्रेडिट। तो बायर्न ने who else but Barca bound Kimmich to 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 score for Bayern. और I think Arsenal fans should be happy because I think it was a good experience और next season they can come good. But क्या आर्सेनल का सीजन फेलियर होगा अगर वो प्रीमियर लीग नहीं जीते, अगर वो कुछ भी नहीं जीते? I think same is the case with Barcelona also. जैसे मैं बारसा के लिए कहता हूँ कि भाई ठीक है, प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन था जो भी है, टाइटल नहीं है, it is a failure, failure and same goes for Arsenal also. Guys अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी बारसा की न्यूज के ऊपर। देखें न्यूज चल रही है कि बारसा का नेक्स्ट मैनेजर कौन होगा। Hansi Flick is always waiting, Xavi और ऑब्वियसली तीसरे जो है वो Rafa मार्केस हैं। अभी तक यही न्यूज आ रही है कि Xavi अगर नहीं रुकते तो हांसी Flick की जगह Rafa मार्केस को जो है वो, अ, प्रेफर किया जा रहा है कि Rafa Marquez will be the next manager of Barcelona. उसकी रीजन सिंपल सी दी जा रही है कि he knows the club और सेम स्ट्रेटेजी अपनाई जा रही है और बारसा जो है वो कोई हेस्टी डिसीजन नहीं लेना चाहता एक साल के लिए। आपको पता है Rafa मार्केस एक साल के लिए भी काम कर सकते हैं and then obviously Barca Klopp के लिए या फिर और बेहतर ऑप्शंस के लिए जा सकता है। Maybe they can wait for Lucho, जो कि अनलाइकली तब भी लगता है मुझे, लेकिन बारसा इस तरह सोच रहा है। Obviously he has worked with all these players जो कि अब अकेडमी से आ रहे हैं और बा-, बारसा एथलेटिक के अंदर भी, uh, he is doing a very good job. तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से Rafa मार्केस, देखिए मैं मोरेम और ये सारे जितने भी हैं, I am all good है कि अगर आप एक साल के लिए Rafa मार्केस को ले आते हैं, अगर Xavi नहीं रुकता, अगर आप, आप हांसी Flick के ऊपर कॉन्फिडेंट नहीं है। आपको पता है मैं कहता हूं कि आप हांसी Flick को लेके आए, थोड़ा एक्सपीरियंस आए और, बट अगर आपको लग रहा है कि आप श्योर नहीं है, क्योंकि बारसा में ना छह महीने बाद हम मैनेजर चेंज नहीं करते अगर आप हिस्टोरिकली देखें, तो you have to think about it कि कौन सी ऑप्शन सबसे अच्छी है बारसा के लिए, और then, decide that. कोई हेस्टी डिसीजन नहीं लेना। अगर आपको लगता है कि हांसी Flick जाए, फैंस को लगता है या नहीं लगता कि हांसी Flick अच्छी ऑप्शन है, आप आपको नहीं लगता, wait for it, appoint Rafa Marquez for one year and then think about how things go. I think this is the best possible situation right now in the in this financial mess of Barcelona. Xavi के से रिलेटेड ये न्यूज है कि भाई I think अल क्लासिको के बाद there is a meeting in which uh, uh, I think Barcelona will discuss with Xavi. उसको फाइनल डिसीजन का पूछेंगे कि भाई बता दो क्या रिक्वायरमेंट्स है, अगर वो बारसा पूरी कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, जो भी है, जो भी डिसीजन है वो अल क्लासिको के बाद हो जाएगा। I think अल क्लासिको के एक दो दिन बाद जो है वो डिसीजन हो जाएगा कि चावी रुक रहे हैं या नहीं रुक रहे। अभी तक यही न्यूज है कि 99% श्योर है कि चावी जो है वो बारसा में नहीं रुक रहे और देखते हैं कि चीजें, I want के चावी रुके एक और साल at least with a proper DM, फिर विद प्रॉपर वाइड प्लेयर्स। ये ये मेरा ओपिनियन है, बाकी देखते हैं कि क्या होता है। भाई Dani Olmo की न्यूज आ रही है काफी ज्यादा कि बारसा उनके पेरेंट्स से और उनके एजेंट से जो है वो जो है वो डिस्कशन हुई है, एक मीटिंग हुई है। Dani Olmo is 50 million का उनका रिलीज क्लॉज है, अच्छे प्लेयर हैं, बट भाई मैं आपको एक बात बता दूं, I am, मतलब पूरी वीडियो के अंदर मैंने आपको रियल मैड्रिड का और बाकी टीम से एक्सप्लेन किया, wide players who can run in behind, who can go wide, direct players. Dani Olmo is a brilliant talent, but he is same interior position player who can play on wide areas. We need proper wide players. So instead of spending 50 million on Dani Olmo, I would love to spend 50 million on Nico, right? क्योंकि जो मर्जी है, प्रोफाइल वो है जो मैं चाहता हूं, वर्क करे ना करे वो बात की बात है, प्रोफाइल वो चाहिए। Dani Olmo की प्रोफाइल के प्लेयर्स हैं हमारे पास, ब्रिलियंट प्लेयर है Dani Olmo, but this is not the right time in my opinion. Frenkie Dejong की न्यूज आ रही है कि बारसा शायद उनको सेल कर सकती है और ऑब्वियसली जब भी कोई बड़ा मैच हारती है बारसा तो वो Frenkie Dejong को सेल करने की न्यूज आती है। इसमें मैं बहुत दफा अपना ओपिनियन दे चुका हूं, 100 मिलियन से आपको ज्यादा मिलता है और आप क्या जुबमेंडी, किमिक, किमिक भी नहीं, अगर आप जुबमेंडी सिंगल पिवट ला सकते हैं तो आप कर दें Frenkie Dejong को सेल, मुझे कोई मसला नहीं है, ठीक है। लेकिन उससे पहले क्या आपको श्योरिटी है कि जुबमेंडी आएंगे? Because किमिक के साथ भी खेलने वाला एक प्लेयर चाहिए आपको, राइट। वो गावी हो सकते हैं, वो गुंडोगोन हो सकते हैं, बट आपको चाहिए, ठीक है, किमिक के साथ भी चाहिए एक प्लेयर। या फिर आप फ्रेंकी को सेल करके जुबमेंडी को लेके आए और 100 मिलियन से ऊपर का सेल करें, या 70-80 मिलियन का कोई मजाक नहीं है, ठीक है, आप सेल करें और आप ले आए उसकी replacement, I have absolutely no problem. But without replacement DM तो चाहिए चाहिए proper C, I would not say कि डीएम चाहिए, I would say कि सीडीएम चाहिए, सीडीएम होना चाहिए, ठीक है। जुबमेंडी के लिए कोशिश करें सीडीएम के लिए, और अगर आपको लगता है कि आप ले आएंगे सेल्फ Frenkie Dejong, is simple. लेकिन ये जो सोर्सेज रिपोर्ट कर रहे हैं वो कर रही हैं स्पोर्ट, जो कि बहुत ज्यादा रिलायबल नहीं है। तो that is my opinion on everything. अपना ओपिनियन बताएं regarding everything in the comment section. Like कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। विस्कल बरसा।